नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है STUDY WITH PN LODHA। साथियों, reet mains exam फरवरी 2023 के लिए राजस्थान का इतिहास व कला संस्कृति की क्लास नंबर 19 आज हम पढ़ने वाले हैं। तो बहुत ही शानदार तरीके से बिल्कुल नोट्स के माध्यम से जो हमारे टॉपिक्स चल रहे हैं, मैंने आपको बताया है कि लगभग 30 दिनों में आपके पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। उस दिन को बोले हुए लगभग मुझे 5-6 दिन हो चुके हैं। तो साथियों यूँ मान लीजिए 25 दिन में आपका जो सिलेबस, सिलेबस है rajasthan Gk का, ये हम कंप्लीट कवर करने वाले हैं। reet mains exam फरवरी 2023 के लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो है साथियों, वीडियो को पूरा देखिएगा। इसके पहले की जो 18 क्लासेज हैं उनकी मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है यूट्यूब पर, तो प्लेलिस्ट में जाकर के और पिछली सारी क्लासों को आप अटेंड कर सकते हो। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को साथियों। देखिए, हमारा टॉपिक चल रहा था राजस्थान की सांस्कृतिक परंपरा व विरासत, और इस टॉपिक को हमने क्लास नंबर 18 में भी पढ़ा था साथियों, लेकिन टॉपिक पूरा नहीं हुआ था। राजस्थान की कुछ प्रथाएं, रीति रिवाज, राजस्थान का खान पान इत्यादि, ये चीज़ें हम इस वीडियो के माध्यम से पढ़ने वाले हैं। और आज का ये वीडियो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेवल 1 के लिए भी और लेवल 2 के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है साथियों। तो चलिए शुरू करेंगे। जो राजस्थान की प्रथाएं और रीति रिवाजों की अगर हम बात करें साथियों, आज का ये जो वीडियो है राजस्थान की सांस्कृतिक परंपरा व विरासत का जो टॉपिक है ये आपके कंप्लीट कवर हो जाएगा साथियों। कल नेक्स्ट जो टॉपिक है उसको हम पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, प्रथाएं एवं रीति रिवाजों में यहाँ पर हम सबसे पहले दहेज प्रथा के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में? दहेज प्रथा के बारे में। तो दहेज प्रथा सभी जानते हो कि भाई दहेज क्या होता है। जब वधू पक्ष के द्वारा, ठीक है, जो वधू के जो पिता होते हैं, पिता या माता जो भी है, वधू के जो पिता होते हैं वो वर को, ठीक है, जो वर मतलब जो दूल्हा होता है साथियों, उसको या उसके परिवार वालों को एक निश्चित धनराशि देता है शादी करने के बदले में, उसको कहा जाता है दहेज। क्या कहा जाता है? दहेज। और साथियों शुरू में तो ये चीज़ें नॉर्मल दी जाती थी, लेकिन धीरे-धीरे मांग बढ़ने लगी और आजकल तो कई जगह दहेज के कारण जो महिला होती है साथियों, जो महिलाएं हैं उनकी हत्या तक भी कर दी जाती है, सुना होगा। तो इन सभी चीज़ों को दूर करने के लिए एक अधिनियम बना है दहेज प्रथा से संबंधित, दहेज निरोधक अधिनियम, जो कि 1961 में आया था साथियों। कब आया था? 1961 में। और इस क्वेश्चन को कई बार पूछा भी जा चुका है कि दहेज निरोधक अधिनियम कब बना, तो आपका आंसर क्या रहेगा? 1961 में बना। क्यों? दहेज को गैर कानूनी गैर कानूनी घोषित किया गया और दहेज देने और लेने वाले दोनों के खिलाफ कार्रवाई अब की जाती है साथियों, क्योंकि दहेज प्रथा को गैर कानून गैर कानूनी घोषित किया जा चुका है। तो इस संबंध में जो अधिनियम आया है वो कौन सा है? दहेज निरोधक अधिनियम 1961। मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, तो आप अच्छी तरह से इसको याद रखिएगा। एग्जामिनर सीधे यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है, दहेज निरोधक अधिनियम कब आया था? आंसर रहेगा आपका 1961 में। दूसरी प्रथा देखेंगे साथियों, दूसरी प्रथा है विधवा विवाह। देखो, कुछ तो कुप्रथाएं होती है और कुछ अच्छी, कु मतलब बुरी प्रथाएं और कुछ अच्छी प्रथाएं भी होती है। जैसे साथियों एक प्रथा है विधवा विवाह। दहेज प्रथा तो कुप्रथाओं में आएगी, लेकिन विधवा विवाह कुप्रथा में नहीं आएगी। जैसे मान लीजिए कि कोई भी लड़की है, उसकी शादी हो जाती है, उसकी शादी 20 साल में हुई और 1-2 साल बाद उसके पति की मृत्यु हो जाती है साथियों, तो वो 21-22 साल में विधवा बन गई। अब क्या सारी ज़िंदगी वो साथियों विधवा के रूप में ही जिए? ये तो एक तरह से अभिशाप हो गया उसके लिए। तो इसी वजह से विधवा विवाह कानून पास किया गया था। देखो विधवा पुनर्व-, पुनर्विवाह अधिनियम 1856 में आया था। किसने? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा इस कानून को लाया गया था। और इस कानून को लाए, लाए तो थे लॉर्ड डलहौजी, लेकिन इसको लाने का जो प्रयास किया, इस कानून को लागू करवाने का जो प्रयास किया था, वो श्री ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से विधवा विवाह कानून बना था। साथियों कब बना था विधवा पुनर्विवाह अधिनियम? कब बना था? 1856 में। तो यहाँ से भी डायरेक्टली पूछा जा सकता है। जैसे दहेज निरोधक अधिनियम कब आया था? 1961 में। और विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब आया? 1856 में आया। किसने ये कानून बनाया? लॉर्ड डलहौजी ने। किसके प्रयासों से ये कानून पास हुआ? श्री ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से। जैसे किसी जो महिला है, किसी स्त्री की, स्त्री का जो पति है या महिला का जो पति है, तो उसकी मृत्यु यदि हो जाती है, विधवा हो स्त्री हो जाती है साथियों, तो उस वो दूसरी शादी कर सकती है। पहले के समय ऐसा नहीं होता था, लेकिन ये कानून बना 1856 में और बिल्कुल अब महिलाएं विधवा होने के बाद में दूसरी शादी करने का अधिकार रखती है साथियों। तीसरी जो प्रथा देखेंगे वो है दास प्रथा। तो, तो साथियों तीसरी जो प्रथा आती है वो आती है आपके दास प्रथा। समझना दास प्रथा क्या होती है। पहले के समय में राजा महाराजाओं के बीच में युद्ध हुआ करते थे। अब युद्ध हुआ तो एक जीता और एक हार गया। तो जो जीतने वाला राजा था साथियों, जो हार, जिस राजा को हरा देता था, तो वहाँ की जो आम जनता है या वहाँ के जो सैनिक है या अन्य कोई जो वहाँ पर जो हारने वाला जो पक्ष होता था, तो उस पक्ष के लोगों को जीतने वाला जो राजा है वो बंदी बना लेता था साथियों, और उनको क्या बना दे दिया जाता था? दास बना दिया जाता था। और कई जगह पर तो दासों को बेचा भी जाता था, क्रय विक्रय भी पुरुष और महिलाओं का किया जाता था दास प्रथा के अंतर्गत। देखो राजलोक में, राजघराने में बड़ी संख्या में दासों का एक पृथक विभाग भी हुआ करता था कि भाई ये है दास विभाग, दास सारे यहीं पर रहेंगे, सारा दासों का काम यहीं पर होगा साथियों। तो ये पहले के समय में ऐसा होता था। राजा द्वारा किसी दासी को उपपत्नी भी बना लिया जाता था कई बार। जैसे राजा महाराजा है, अब आपने देखा होगा कि एक एक राजा हजार हजार रानियों से शादी कर रहा है साथियों। तो उसको तो ऐसा है, राजा का मतलब क्या हुआ कि उसने जो बोल दिया, उसने जो सोच लिया, उसने जो कर लिया, वही सार्वभौमिक सत्य है। ऐसा पहले हुआ करता था।
तो जैसे मान लीजिए कि लगभग कोई राजा जीत गया, जीतने के बाद में वो हज़ार पाँच सौ लोगों को उसने दास बना लिया, उसमें स्त्रियां भी है। अब कुछ स्त्रियां उन उसने देखा कि भाई यार कुछ कोई सी भी स्त्री उसे पसंद आ गई तो उसको वो पत्नी बना लेता था, ठीक है। वो दासी थी लेकिन उसको क्या बना लिया, पत्नी, सॉरी पत्नी क्या, उपपत्नी बना लिया जाता था। और उस उपपत्नी को पड़डायत कहा जाता था। क्या कहा जाता था? पड़डायत के नाम से उसको जाना जाता था। यदि राजा प्रसन्न होकर उसे हाथ पैरों में सोने के आभूषण पहनने की स्वीकृति दे दे तो उसे पासवान या खसवान कहा जाता था। साथियों, जैसे कोई भी दासी है उसको उसने क्या बना लिया, उपपत्नी बना लिया। अब उसने लगा, उसको ऐसा लगा कि यार ये तो बहुत सुंदर है, या राजा का मन जो दासी जो उपपत्नी बनी है उस पर ज़्यादा अच्छा उसको मना गया, तो ऐसी स्थिति में वो उसको उसके अनुसार, उसकी सोच के अनुसार काम होता था पहले के समय में ये। तो सोने के आभूषण हाथ पैरों में वो पहन सकती, दास दासियां आभूषण नहीं पहन सकते थे, लेकिन जिसको पत्नी बनाया वो पहन सकती थी साथियों। तो अगर वो सोने के आभूषण वगैरह पहनने की राजा इजाज़त दे दे तो उसको क्या कहा जाता था, पासवान या खसवान के नाम से जाना जाता था। साथियों, इस प्रथा पर रोक लगाने का कार्य सबसे पहले विलियम बेंटिंक ने 1832 में किया था। साथियों, कब किया था? 1832 में दास प्रथा पर सबसे पहले रोक लगाई थी। किसने लगाई थी? विलियम बेंटिंक ने। कब? 1832 में। राजस्थान में सर्वप्रथम दास प्रथा पर रोक 1832 ईस्वी में हाड़ौती क्षेत्र में कोटा बूंदी में लगाई गई। साथियों, कब लगाई गई? 1832 में। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में भी 1832 में लगी, और कहाँ पर? कोटा और बूंदी जो राज्य था यहाँ पर सर्वप्रथम दास प्रथा पर रोक लगाई गई थी। क्लियर है? तो एग्जामिनर प्रश्न पूछा जा सक, पूछ सकता है। देखो, एक तो ये पासवान वाला प्रश्न आपके आ सकता है कि भाई पासवान क्या है, कि अगर दासी को उपपत्नी बनाया और उसको सोने चांदी के आभूषण हाथों और पैरों में पहनने के लिए स्वीकृति दे दी तो उसको क्या कहा जाएगा? पासवान। और दास प्रथा पर रोक लगाने का कार्य किसने किया? विलियम बेंटिंक ने 1832 ईस्वी में। राजस्थान में दास प्रथा पर रोक सबसे पहले कब लगी? 1832 में। कहाँ? कोटा बूंदी में लगी। और कोटा बूंदी किसके अंतर्गत आते हैं? हाड़ौती क्षेत्र के अंतर्गत। तो ये है आपके दास प्रथा। नेक्स्ट बात करेंगे साथियों चौथे नंबर पे पर्दा प्रथा के बारे में। तो देखो, पर्दा प्रथा क्या होती थी? ज़्यादातर ये जो राजपूत होते थे साथियों, उनमें पर्दा प्रथा बहुत ही ज़्यादा चलती थी, वर्तमान में भी चलती है बिल्कुल पर्दा प्रथा। तो महिलाओं को एक तरह से यूं मान सकते हो जो पर्दा प्रथा होती है, जो पहले के समय है बाहरी जो आक्रमणकारी थे साथियों, तो उनकी दृष्टि से बचाने के लिए यह प्रथा चली थी। धीरे धीरे हिंदू समाज की ये नैतिक प्रथा भी बन गई और स्त्रियों को पर्दे में रखा जाने लगा साथियों, ठीक है। इसके बाद में लगभग यूँ मान लीजिए कि भाई सिर्फ राजपूत नहीं, हिंदू समाज में लगभग सभी जो जातियां हैं सभी में इस प्रथा का पालन किया जाता था। और धीरे धीरे साथियों यूँ मान लीजिए स्त्रियां इस प्रथा के कारण चार दीवारी में ही कैद रह के रह गई। तो इस प्रथा को दूर करने के लिए स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्त्री शिक्षा पर बल दिया था ताकि पर्दा प्रथा दूर हो सके। क्लियर है सभी के? नेक्स्ट, जैसे घूंघट वगैरह लेते हैं ना, घूंघट, तो साथियों एक तरह से ये भी पर्दा प्रथा के अंतर्गत ही आता है। पांचवें नंबर पे हम बात करेंगे बेगार प्रथा के बारे में। देखो बेगार प्रथा क्या होती है। जो सामंत, जागीरदार और जो राजा महाराजा हुआ करते थे, इनके द्वारा अपनी जनता से मुफ्त में सेवाएं लेना, उनको कोई मजदूरी भी नहीं दी जाती थी और उनसे काम करवाया जाता था साथियों। तो इस प्रथा को ही क्या कहा जाता था? बेगार प्रथा कहा जाता था साथियों। देखो बेगार प्रथा में जैसे मान लीजिए कि कहीं दूसरे गांव से बोझा लाने का कार्य है, लकड़ियों को चीरने का कार्य है, मकान को लीपने पोतने का कार्य है, पानी भरने का कार्य है या घरेलू कोई कार्य है, तो वो आम जनता से करा करवाए जाते थे और उनको कोई उसका जैसे एक तरह से यूँ मान सकते हो कि जो मेहनत होती थी उनकी, तो उसको किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं दिया जाता था, फ्री में ही ये काम करवाए जाते थे। तो ऐसी प्रथा कौन सी कहलाती है? बेगार प्रथा कहलाती है। ब्राह्मण व राजपूत के अलावा सभी जातियों को बेगार प्रथा देनी पड़ती थी साथियों। एक तो ब्राह्मण और एक राजपूत, इन दोनों को बेगार प्रथा नहीं देनी पड़ती थी और इनके अलावा जितनी भी जातियां होती है उन सभी को साथियों बेगार प्रथा देनी पड़ती थी। उनको काम करना पड़ता था कहाँ? सामंतों, जागीरदारों और राजाओं के यहाँ पर बिल्कुल फ्री में काम करना है, कोई आपको मजदूरी वगैरह जो आपकी होती है या फिर जो आपने काम किया है उसके बदले कोई धनराशि नहीं दी जाती थी। ठीक है, नेक्स्ट अगर बात करें इस प्रथा में तो बेगार प्रथा जो है राजस्थान का जब एकीकरण हुआ इसके बाद में लगभग ये जो प्रथा है समाप्त हो गई है साथियों छठे नंबर पे, क्योंकि आजकल फ्री में कोई काम नहीं करता, आप सभी जानते हो इस चीज़ को। ठीक, छठे नंबर पे बात करेंगे बंधुआ मजदूर के बारे में। तो देखो बंधुआ मजदूर सेठ साहूकारों सामंतों द्वारा उधार दी गई राशि न चुकाने पर उधार राशि लेने वाले परिवार के घर से किसी व्यक्ति को अपने घर में घरेलू नौकर बना लिया जाता था। जैसे मान लीजिए जो उच्च वर्ग के लोग हुआ करते थे, जैसे सेठ जी है, साहूकार, सामंत, तो साथियों ऐसे लोग जो निम्न वर्ग के लोग हुआ करते थे उनको पैसे दे दिए कि भाई ये लीजिए, सौ रुपये लीजिए, हज़ार रुपये लीजिए, दस हज़ार लीजिए, उधार दे दिया। और उन पे यूँ मान लीजिए कि बहुत ही ज़्यादा ब्याज लगाया जाता था और जब वो पैसे नहीं दे पाते थे इतने सारे, तो ऐसी स्थिति में जिसने भी पैसा उधार लिया है साथियों, उनके घर से किसी एक व्यक्ति को वहाँ पर लगा दिया जाता था कि भाई तूने मेरा पैसा लिया है, तूने पैसे नहीं चुकाए, तो अब तू मेरे घर पे काम करेगा, तू नहीं करेगा तो तेरे घर का कोई सदस्य करेगा। तो ऐसे मजदूरों को बंधुआ मजदूर के नाम से जाना जाता है।
साथियों, इसका जो अंत है बंधुआ मजदूर का, सागड़ी निवारण अधिनियम 1961 ईस्वी में इस प्रथा इस प्रथा को अवैध घोषित कर दिया कि भाई अगर कोई ऐसा कार्य करता है तो वो गैर कानूनी माना जाएगा। ठीक है, ये कौन सी प्रथा है? बंधुआ मजदूर, जो क, किसके अंतर्गत बंद हुई? सागड़ी निवारण अधिनियम 1961 जब आया तो इस प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया। तो प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे हमने दहेज निरोधक अधिनियम पढ़ा था ना, वो भी 1961 में आया था, और ये बंधुआ मजदूर वाला जो है साथियों, ये भी सागरी निवारण अधिनियम 1961 में ही आया था, जिसके अंतर्गत बंधुआ मजदूर को अवैध मतलब गैर कानूनी घोषित कर दिया था। सातवें नंबर पे बात करेंगे लोकाई की, जिसको कांदिया भी कहा जाता है। तो साथियों ये क्या होता है? आदिवासियों में मृत्यु पर भोज देना। आदिवासियों में अगर कोई व्यक्ति मर जाता है, मरने के बाद में जो मृत्यु भोज, मरने के बाद में जो भोजन खिलाया जाता है साथियों, मृत्यु भोज जिसको कहते हैं, तो आदिवासियों में इस प्रथा को लोकाई या कांदिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट आठवें नंबर पे है छेड़ा फाड़ना। भाई देखो छेड़ा फाड़ना क्या होता है, तो छेड़ा फाड़ना जो है इसको आप तलाक भी कह सकते हो। नॉर्मली भाषा में हम छेड़ा फाड़ना को तलाक भी कह सकते हैं। तो जो भील पुरुष होते हैं साथियों, इनके द्वारा इस प्रथा का यूज किया जाता था। इनको, इनके द्वारा अपनी पत्नी का त्याग करना, इसका एक तरीका होता था छेड़ा फाड़ना का, कि जो भील अपनी स्त्री का त्याग करना चाहता है, ठीक है, किसी की शादी हो रही है किसी भील पुरुष की, और वो अपनी स्त्री का त्याग करना चाहता है साथियों, तो अपनी जाति के पांच लोगों के सामने, मतलब पंचों के सामने, वो नई साड़ी के पल्ले में रुपए बांधता है और उसकी चौड़ाई की तरफ से फाड़कर स्त्री को दे देता है साथियों, स्त्री को पहना देता है। तो ये समझा जाता है कि भाई जो वो भील पुरुष है उसने अपने पत्नी को छोड़ दिया है, तलाक दे दिया है। तो छेड़ा फाड़ना इस प्रकार की जो प्रथा है ये भीलों में प्रचलित थी, ठीक है, वर्तमान में तो ऐसा खैर है नहीं। नेक्स्ट नौवें नंबर पे बात करेंगे तो नौवें नंबर पे है झगड़ा राशि, जिसको दावा राशि भी कहते हैं और जिसको दापा के नाम से भी जाना जाता है। तो देखो झगड़ा राशि क्या होती है, विवाहित स्त्री द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति से विवाह करना, इसमें नया पति पुराने पति को एक निश्चित धनराशि देता है। भील जनजाति में ये प्रथा चलती है। देखो कि कोई शादीशुदा महिला है, अब उसकी शादी हो रही है साथियों, ठीक है, लेकिन वो शादीशुदा जो महिला है साथियों किसी दूसरे पुरुष से शादी कर लेती है, ठीक है, तो उसका जो पहले का जो पति है ये क्या करेगा, इसका जो नया पति है, नया पति जो इसका है इसको एक निश्चित धनराशि देगा, क्योंकि इसने क्या किया, इसकी पत्नी से शादी कर ली, तो इसी को क्या कहा जाएगा, झगड़ा राशि या दावा राशि या दापा के नाम से जाना जाएगा साथियों। नेक्स्ट दसवें नंबर पे हम बाल विवाह के बारे में बात करेंगे तो दसवें नंबर पे आता है बाल विवाह। देखो बाल विवाह के बारे में सभी जानते हो, ये माना जाता है कि यदि लड़की की उम्र 18 वर्ष से कम है और लड़के की उम्र 21 वर्ष से कम है तो ऐसी स्थिति में उसको हम बाल विवाह कहेंगे, ठीक है, ये सभी को पता है। लेकिन साथियों वर्तमान में दोनों की ही उम्र बढ़ा दी गई है, 21 वर्ष कर दी गई है लड़का प्लस लड़की की। देखो ये अगर किसी लड़की की उम्र 21 वर्ष से कम या किसी लड़के की उम्र भी 21 वर्ष से कम है तो फिर उसको क्या माना जाएगा, बाल विवाह माना जाएगा। अभी एक कानून आया था साथियों इस संबंध में, इसी में इसकी उम्र बढ़ाई गई है। सर्वाधिक बाल विवाह अक्षय तृतीया या आखा तीज पर होते हैं। ये हमने जब राजस्थान में मेले व त्योहार का टॉपिक पढ़ा था, मेले व त्योहार का टॉपिक पढ़ा था, तो ये चीज़ हमने पढ़ी थी कि राजस्थान में सर्वाधिक बाल विवाह कब होते हैं, आखा तीज के दिन, मतलब अक्षय तृतीया के दिन होते हैं साथियों। बाल विवाह को रोकने के लिए एक कानून आया, बाल विवाह प्रतिबंधक कानून, जो सबसे पहले बाल विवाह को रोकने के लिए बना था साथियों अठारह सौ पिचासी ईस्वी में। जोधपुर राज्य के प्रधानमंत्री प्रताप सिंह के द्वारा इस कानून को बनाया गया था। कौन सा कानून था? बाल विवाह प्रतिबंधक कानून अठारह सौ पिचासी में जोधपुर राज्य के जो प्रधानमंत्री थे प्रताप सिंह, इन्होंने सबसे पहले बाल विवाह को रोकने के लिए कानून बनाया था साथियों। लेकिन इसके बाद में हम बात करेंगे शारदा एक्ट के बारे में। तो देखो शारदा एक्ट की अगर हम बात करें तो साथियों बाल विवाह निरोधक अधिनियम के नाम से जाना जाता है, जो उन्नीस सौ उनतीस में आया था। श्री हरविलास शारदा अजमेर के भाई अजमेर के रहने वाले थे। कौन? श्री हरविलास शारदा। इनके प्रयासों से बाल विवाह निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस आया था और इसको क्या कहा जाता है? शारदा एक्ट कहा जाता है। तो प्रश्न डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि शारदा एक्ट कब पारित हुआ था? तो शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस में पारित हुआ था। किसके प्रयासों से? हरविलास शारदा के प्रयासों से। हरविलास शारदा कहाँ के रहने वाले थे? अजमेर के साथियों। और शारदा एक्ट की जगह इसका नाम क्या है? बाल विवाह निरोधक अधिनियम के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो डायरेक्टली प्रश्न पूछा जा सकता है कि बाल विवाह निरोधक अधिनियम या शारदा एक्ट कब पारित हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में साथियों। ये जो शारदा एक्ट है ये एक अप्रैल 1930 को लागू हो गया था। लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने इस कानून को लागू किया था साथियों। देखो समझना, शारदा एक्ट क्यों कहेंगे? क्योंकि हरविलास शारदा के प्रयासों से ये आया था। हरविलास शारदा कहाँ के रहने वाले थे? अजमेर के। और इस कानून का नाम क्या है? बाल विवाह निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस। ये तो पारित हुआ, लेकिन लागू कब हुआ? एक अप्रैल 1930 को। किसने लागू किया? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने इस कानून को, शारदा एक्ट को लागू किया साथियों। शारदा एक्ट जो एक अप्रैल 1930 आया था, इसमें लड़के और लड़कियों की एक उम्र निश्चित की गई कि इससे कम उम्र में आप शादी नहीं कर सकते। जैसे लड़की की उम्र इसमें 15 वर्ष निश्चित की गई और लड़के की उम्र 18 वर्ष निश्चित की गई साथियों। लेकिन धीरे धीरे जमाना आगे बढ़ा, धीरे धीरे हम आधुनिकता की ओर बढ़ रहे थे, तो 1978 में शारदा एक्ट में वापस संशोधन किया साथियों, क्योंकि 15 वर्ष लड़की और 18 वर्ष लड़का, तो ये भी उम्र कम है। तो इसमें क्या किया, लड़की की उम्र तीन साल बढ़ा दी और कितने कर दी? 18 वर्ष, और लड़के की उम्र भी तीन साल बढ़ा दी और कितने कर दी? 21 वर्ष का लड़का होना चाहिए, 18 वर्ष की लड़की होना चाहिए। ये संशोधन शारदा एक्ट में कब किया गया? उन्नीस में किया गया था साथियों। तो इसमें विवाह की आयु तीन वर्ष, दोनों की तीन तीन वर्ष बढ़ा दी गई थी। इसके बाद में देखो इस कानून को समाप्त कर दिया गया, ठीक है। किस कानून को? शारदा एक्ट कानून को खत्म कर दिया गया। और ये जो 1978 में शारदा एक्ट में संशोधन हुआ था, इसको बाल विवाह अंकुश अधिनियम 1978 के नाम से जाना जाता है। मतलब बाल विवाह अंकुश अधिनियम भी क्या है? शारदा एक्ट ही है। उसमें संशोधन हुआ था 15 से 18 वर्ष की लड़की और 18 से 21 वर्ष का लड़का इसमें कर दिया 1978 में। जो कानून क्या बना? बाल विवाह अंकुश अधिनियम बना साथियों। देखो उसके बाद में शारदा एक्ट को खत्म कर दिया गया। क्यों खत्म कर दिया गया? क्योंकि भारत सरकार ने साथियों बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 पारित किया था और इसमें साथियों शारदा एक्ट के स्थान पर वर्तमान में बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 ही लागू है। तो प्रश्न पूछ सकता है डायरेक्टली कि बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम कब पारित किया गया, तो आंसर क्या होगा? 2006 में। साथियों इसको बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के नाम से जाना जाता है, लेकिन ये जो बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम है ये 1 नवंबर 2007 को लागू हुआ था। कब लागू हुआ था? 1 नवंबर 2007 को बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 लागू हुआ था साथियों। तो यहाँ तक क्लियर है सभी के। ये हमने बाल विवाह के संबंध में पढ़ा। बाल विवाह में देखिएगा हमने क्या क्या चीज़ें पढ़ी कि 18 वर्ष से कम उम्र में लड़कियों की शादी और 21 वर्ष से कम उम्र में लड़कों की शादी अगर करें तो उसको हम बाल विवाह करेंगे। वर्तमान में दोनों की इक्कीस कर दी गई है। राजस्थान में सर्वाधिक बाल विवाह कब होते हैं? आखातीज या अक्षय तृतीया पर। बाल विवाह से संबंधित प्रथम कानून कब आया था? तो अठारह में जोधपुर राज के प्रधानमंत्री प्रताप सिंह ने बाल विवाह प्रतिबंध कानून बनाया था। उसके बाद में हरविलास शारदा के प्रयासों से उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निरोधक अधिनियम बना बना साथियों, और इसको क्या कहा गया? शारदा एक्ट। लागू कब हुआ? 1 अप्रैल 1930 को। किसने लागू किया? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। इसमें लड़के की उम्र 18 वर्ष रखी गई और लड़की की उम्र 15 वर्ष रखी गई। इस कानून में 1978 में संशोधन हुआ और इस कानून का नाम बदलकर क्या कर दिया? बाल विवाह अंकुश अधिनियम 1978। क्या संशोधन किया कि 18 की जगह लड़की जो लड़का है वो 21 वर्ष होना चाहिए और लड़की अट्ठारह पंद्रह की जगह 18 वर्ष की होना चाहिए साथियों। और ये जो कानून है शारदा एक्ट वर्तमान में ये बंद है, इसके स्थान पर कौन सा कानून आ गया? बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006, जिसको कब लागू किया गया? 1 नवंबर 2007 को लागू किया गया साथियों। तो यहाँ तक सभी के क्लियर होना ही चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे साथियों अब हम नेक्स्ट जो आपके प्रथा है वो है डाकन प्रथा। तो साथियों जो डाकन प्रथा है, डाकन प्रथा क्या होता है समझ रहे हो ना? डाकन प्रथा की नाम ही नहीं सुना कभी। तो इसमें क्या होता है, कोई स्त्री होती है ना गाँव में या शहरों में भी हो सकती है साथियों। वर्तमान में तो खैर ये प्रथा लगभग खत्म हो चुकी है, लेकिन ये जो प्रथा है डाकन प्रथा, इसमें क्या माना जाता था कि किसी स्त्री में कि भाई वो जो स्त्री है वो डायन बन चुकी है, ठीक है, क्या बन चुकी है, डायन। और कई जगह पर उस स्त्री को मार भी दिया जाता था साथियों, उसको बिल्कुल उसका जीवन खत्म कर दिया जाता था कि भाई ये तो डायन है, ये तो खाएगी अपने को, इस प्रकार की चीज़ें होती थी। तो इसको खत्म अप्रैल अठारह सौ तिरपन में, कब, अप्रैल अठारह सौ तिरपन में मेवाड़ महाराणा स्वरूप सिंह के समय जेसी ब्रुक ने खेरवाड़ा उदयपुर में इस प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया था। और 22 अक्टूबर अठारह सौ तिरपन को उदयपुर महाराणा ने आदेश जारी कर किसी महिला को डायन बताकर पीड़ित करने पर छः माह के कारावास की सजा का भी ऐलान किया था साथियों, कि भाई कोई ये नहीं कह सकता है, सकता है कि ये जो महिला है ये डायन है, इस पर डायन का साया है और ये लोगों को बिल्कुल ज़िंदगी उनकी ख़राब कर देती है, इत्यादि इत्यादि जो जो बातें होती हैं, मानसिक रूप से उसको बिल्कुल पागल कर दिया जाता था। तो इस संबंध में सबसे पहले जो कानून बना था साथियों, जो मेवाड़ के महाराणा थे स्वरूप सिंह, इनके समय जेसी ब्रुक ने, नाम क्या है, जेसी ब्रुक ने साथियों खेरवाड़ा उदयपुर में इस प्रथा को गैरकानूनी घोषित किया। ये तो अप्रैल अठारह सौ तिरपन में, अप्रैल के बाद में मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर का जो महीना आया इसमें 22 तारीख को साथियों अठारह सौ तिरपन में ही जो उदयपुर के महाराणा हैं स्वरूप सिंह, इन्होंने आदेश जारी किया कि भाई किसी भी महिला को आप डायन नहीं बता सकते, अगर आपने किसी महिला को डायन बताकर पीड़ित किया तो आपको छः माह की कारावास की सजा हो जाएगी। तो इस प्रकार इस प्रथा को धीरे धीरे खत्म कर दिया गया। नेक्स्ट बारहवें नंबर पे साथियों हम बात करेंगे नाता प्रथा के बारे में। देखो नाता प्रथा क्या होती है, पत्नी अपने पति को छोड़कर किसी अन्य व्यक्ति के साथ रहने लगे तो फिर इस प्रथा को क्या कहेंगे, नाता प्रथा। और देखो नाता प्रथा वैसे तो कई जो स्त्रियां होती है तो उनकी जैसे मान लीजिए शादी टूट गई, ठीक है, या फिर विधवा हो गई साथियों, तो ऐसी स्थिति में उस महिला का अन्य जगह पर संबंध करके और उसको वहाँ पर भेज दिया जाता है। तो इस प्रकार ये नाता प्रथा होती है जिसमें वो अपने पहले पति को छोड़कर दूसरे के पास रहने लगेगी, या फिर उसकी मर्जी से भी ऐसा हो सकता है। चलिए तेरहवें नंबर पे देखेंगे नातरा। देखो नातरा प्रथा क्या है, आदिवासियों में विधवा स्त्री का पुनर्विवाह ही नातरा या आणा कहलाता है साथियों। जैसे आदिवासी समाज में कोई महिला है, अब वो विधवा हो चुकी है साथियों, ठीक है, उसका पति मर चुका है, तो ऐसी स्थिति में उसका अगर दोबारा से उसका विवाह करे, उसकी दोबारा से शादी करे, तो इस प्रथा को ही आणा या नातरा के नाम से जाना जाता है। चौदहवें नंबर पे देखेंगे डावरिया प्रथा। तो डावरिया प्रथा क्या है, देखो राजा महाराजा व जागीरदारों द्वारा अपनी लड़की की शादी में दहेज के साथ कुछ कन्याएं भी दी जाती थी जिन्हें डावरिया कहा जाता था। देखो भाई कितनी बड़ी बात है, देखो बड़े बड़े लोगों का काम है, तो बहुत सारे लोग तो इसके लिए जो कन्याएं हैं, जो महिलाएं हैं, उनको खरीद करके भी दहेज में देते थे साथियों। राजा महाराजा थे जो जागीरदार थे पुरा प्राचीन समय में, पुराने समय में, तो उनकी लड़की की शादी हो रही तो बड़ी धूमधाम से लड़की की शादी कर रहे हैं, दहेज दे रहे हैं, लेकिन साथ में दहेज के साथ में कन्याएं भी दे दी भाई। तो देखो कन्याएं भी दे दी, अपनी लड़की को भी भेज दिया ससुराल। तो जो कन्याएं दी जाती है उन्हीं कन्याओं को डावरिया के नाम से जाना जाना जाता था साथियों। तो देखो डावरिया क्या है, लड़की की शादी में दहेज के साथ में जो कन्याएं दी जाती थी उनको ही डावरिया कहा जाता था। पंद्रहवें नंबर पे देखेंगे साथियों केसरिया। देखो केसरिया क्या है, राजपूत योद्धाओं द्वारा पराजय की स्थिति में केसरिया धारण कर शत्रु के ऊपर भूखे शेर की भांति टूट पड़ना, वो उन्हें मारते मारते स्वयं भी वीरगति को प्राप्त हो जाते थे साथियों। तो इसको कहा जाता था केसरिया। केसर केसरिया जो है, केसरिया, जोहर, साका। भाई साका क्या कहलाता है? केसरिया साका बराबर केसरिया प्लस जोहर बराबर कहलाएगा साका साथियों। तो साके तो हमने पढ़े हैं, साके तो हमने पढ़ रखे हैं। तो साथियों केसरिया और जोहर को ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। जब राजपूत योद्धाओं को लगता था कि अब जो शत्रु है उससे हम नहीं जीत सकते हैं, लेकिन आत्मसमर्पण करने के स्थान पर, ठीक है, वो हार न मानकर आत्म उनके आगे न झुककर अपने जीवन का ही बलिदान देते थे और अपने साथ अनेक जो शत्रु के जो सैनिक है उनको भी खुद तो वीर गति को प्राप्त हो जाते थे, लेकिन उनको भी मारते मार डालते थे साथियों। सोलहवें नंबर पे देखेंगे जोहर के बारे में। तो देखो जोहर प्रथा क्या है, राजपूत रानियों द्वारा अपने सतीत्व की रक्षा करने के लिए आग या पानी में कूदकर अपनी जान दे देना। जब लगता है कि भाई जो केसरिया हो चुका है, अब राजा महाराजा जो है, जो भी राजा महाराजा जो भी है साथियों, वो हार चुके हैं, उनकी मृत्यु हो चुकी है, तो ऐसी स्थिति में वहाँ की जो रानियाँ हैं, दास दासी मतलब दास के साथ के सॉरी दासियों के साथ में मिलकर के साथियों अग्नि कुंड या फिर जो पानी का कुंड होता था उसमें कूदकर अपनी जान दे देती थी, तो उसको कहते हैं जोहर प्रथा। सत्रहवें नंबर पे देखेंगे सती प्रथा को। तो देखो सती प्रथा में क्या होता था कि किसी भी व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है, अब व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है तो उसको चिता पर लेटा दिया साथियों, चिता पर लेटा दिया तो उसकी जो पत्नी है उसके साथ में ही साथियों चिता पर लेटाने के बाद में वो खुद भी उसके साथ ही जल जाती थी, तो इसको कहते थे सती प्रथा। पति पति की मृत्यु हो जाने पर पत्नी द्वारा पति के शव के साथ चिता में जलकर मृत्यु का वर्ण करना ही सती प्रथा कहलाती थी। खुद भी मतलब अपने पति के साथ ही मर जाती थी। रोक इस पर कब लगाई गई तो सबसे पहले 1822 में बूंदी में सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया था साथियों। ठीक है, कब किया गया? 1822 में। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि सती प्रथा पर सर्वप्रथम रोक कब लगाई थी तो 1822 में। कहां पर? बूंदी में ही लगाई थी सिर्फ। राजा राम मोहन राय के प्रयासों से लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने अठारह सौ उनतीस ईस्वी में एक सरकारी अध्यादेश जारी किया और इस प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया साथियों। तो किसके प्रयासों से ये अध्यादेश जारी हुआ था? राजा राम मोहन राय के प्रयासों से।
किसने इसको रोक, इसको रोका था, इस प्रथा को किसने रोका? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। कब? अठारह सौ उनतीस में। अठारह सौ उनतीस में रोका, लेकिन राजस्थान में अठारह सौ बाईस में ही बूंदी में सबसे पहले रोक लगा दी गई थी। साथियों, सती प्रथा पर रोक लगाने वाला प्रथम जो शासक था वो था Mohammad bin Tughlaq. Most important question है, बन सकता है एग्जाम में कि सती प्रथा पर रोक लगाने वाला प्रथम शासक कौन था, तो आपका आंसर रहेगा मोहम्मद बिन तुगलक ने सबसे पहले सती प्रथा पर रोक लगाई। राजस्थान की किस रियासत ने सती प्रथा पर सबसे पहले रोक लगाई? गैर कानूनी किसने सबसे पहले घोषित किया? बूंदी रियासत ने। कब? 1822 में साथियों। क्लियर है सभी के? नेक्स्ट हम बढ़ेंगे अनुमरण की ओर। तो देखो अनुमरण क्या है। पति की मृत्यु कहीं अन्यत्र हो जाने पर उसका दाह संस्कार वहीं करने पर पति के किसी चिन्ह अथवा बिना चिन्ह के विधवा स्त्री द्वारा चितारोहण करना ही अनुमरण कहलाता था। ऐसी सतियों को महासती भी कहा जाता था। देखो अभी हमने ऊपर देखा सती प्रथा। सती प्रथा में क्या होता था कि किसी के पति की मृत्यु हो गई तो उसकी जो चिता होती है साथियों वो भी उसी में जल जाती है पति के साथ में, वो तो सती कहलाता था। लेकिन अब मान लो कि भाई किसी का पति कहीं बाहर युद्ध करने गया, बाहर युद्ध करने गया और उसकी मृत्यु हो गई, ठीक है, लड़ते लड़ते वो वीरगति को प्राप्त हो गए साथियों, उसका दाह संस्कार वहीं पर कर दिया। तो ऐसी स्थिति में जो महिला उसकी पत्नी में है साथियों, तो उसने क्या किया, अपने पति के किसी सामान को हाथ में लेकर के और आग के हवाले अपना आप को कर दिया जाता था, तो इसको ही अनुमरण कहते थे। और साथियों जो ऐसी सतियां होती थी जो अपने पति की निशानी के साथ में अपने सती होती थी तो उनको महासती भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? महासती भी। तो ये प्रथाएं प्राचीन समय में चलती थी। आज के समय में तो देखो ऐसी कोई प्रथा नहीं चलती है क्योंकि गवर्नमेंट ने इस पर रोक लगा दी है। धीरे धीरे क्या होता था, देखो ये सती प्रथा है ना, धीरे धीरे तो इसमें स्त्रियां अपने मन से अपने पति के साथ सती होती थी, लेकिन धीरे धीरे एक ये प्रतिष्ठा का सवाल बन गया। और कई बार क्या हुआ कि जो महिलाएं हैं वो उसकी बिल्कुल भी मर्जी नहीं है, लेकिन जो परिवार के लोग हैं वो अपने आप को कि भाई यार अगर ये सती नहीं हुई तो अपना जो मान सम्मान है वो ख़त्म हो जाएगा, समाज में हमारी जो इज्जत है वो ख़त्म हो जाएगी, इस वजह से उस महिला को ज़बरदस्ती आग के हवाले कर देते थे साथियों। तो ऐसा होता था, इस वजह से इन प्रथाओं पर रोक लगाई गई है। क्लियर है सभी के ये? तो नेक्स्ट उन्नीसवीं है समाधि प्रथा। देखो समाधि प्रथा की अगर हम बात करें तो कुछ लोग होते थे, लोग संत वगैरह है, तो जमीन या जमीन में गड्ढा खोद करके और वहाँ बैठ जाते थे समाधि लगा करके, और ऊपर से मिट्टी डाल दी जाती थी और वो बिल्कुल अपने आप को मृत्यु अप, मतलब वो मृत्यु का वर्ण कर लेते थे साथियों, या पानी में बैठकर वो मृत्यु का वर्ण कर लेते थे। तो ऐसी प्रथा क्या कहलाती थी? समाधि प्रथा। सर्वप्रथम रोक इसमें कहाँ लगाई गई? जयपुर में अठारह सौ चौवालीस में लूडलो ने इस पर सबसे पहले रोक लगाई गई। इसे समाप्त करने के लिए अठारह सौ इकसठ में एक अधिनियम भी बना था साथियों, लेकिन अठारह सौ चौवालीस में ही समाधि प्रथा पर रोक लगा दी गई थी। ठीक है, बीसवें नंबर पे अगर हम देखें तो बीसवें नंबर पे है कन्यावध। देखो कन्यावध किस लिए किया जाता है?
क्योंकि बहुत से लोगों को लगता है कि यार लड़की होगी, पढ़ाएंगे लिखाएंगे, शादी करेंगे, दहेज देना पड़ेगा, बहुत खर्च होगा, तो इस वजह से कई सारे लोग जो है कन्या को जन्म देते ही मार देते हैं साथियों। प्राचीन समय में उनको अफीम ज़्यादा खिलाकर या उनका गला घोट करके और कन्या जो लड़कियां होती थी उनको जन्म लेते ही मार दिया जाता था। तो इस पर रोक लगाई गई सबसे पहले कोटा रियासत में। कौन सी रियासत में? कोटा रियासत में सबसे पहले इसमें रोक लगाई। कब लगाई? 1833 में लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय विल्किंसन के प्रयासों से कन्यावध पर सबसे पहले रोक लगाई गई। जबकि बूंदी में 1843 में कन्यावध को गैरकानूनी घोषित किया गया था साथियों। तो बूंदी में कब किया था? 1843 में। लेकिन सॉरी 1843 गलत है ये, क्योंकि 1834 है ये। क्या है ये? 1834। इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं, टाइपिंग मिस्टेक हुई है साथियों। बूंदी में यहाँ गलत है ये ना, 1834 में कन्यावध को गैर कानूनी घोषित किया और कोटा में कब किया? 1833 में, मतलब एक साल बाद ही, एक साल बाद ही कन्यावध पर बूंदी ने रोक लगा दी थी, जब कोटा ने रोक लगाई उसके एक साल बाद में। तो एग्जामिनर डायरेक्टली प्रश्न पूछ सकता है कि कन्यावध पर सबसे पहले रोक किसने लगाई? कोटा ने। कब? 1833 में। किस, किसके समय? लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय। किसके प्रयासों से? विल्किंसन के प्रयासों से। जबकि बूंदी ने कब लगाई साथियों? 1834 में लगाई। कब लगाई? 1834 में। तो यहाँ तक क्लियर है सभी के। देखो इन सभी चीज़ों की जो भी आप चीज़ें यहाँ पढ़ रहे हो, इन सभी चीज़ों की जो पीडीएफ है आपको साथियों STUDY WITH PN LODHA जो एप्लीकेशन है वहाँ पर मिलेगी। और यहाँ के जो भी आप पढ़ रहे हो इसकी टेस्ट सीरीज, कला संस्कृति की पूरी टेस्ट सीरीज वहाँ चलाई जा रही है। 8-9 टेस्ट भी आपके लिए जा चुके हैं साथियों। तो भूगोल के लगभग अट-, अ, 20 टेस्ट आपके हो चुके हैं, 8-9 टेस्ट कला संस्कृति के हो चुके हैं, आईसीटी के टेस्ट चल रहे हैं, आपके टीचिंग मेथड के टेस्ट चल रहे हैं, हिंदी के टेस्ट चल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें, साइकोलॉजी के भी टेस्ट बिल्कुल अब चालू कर दिए हैं साथियों। तो सारी चीज़ों की टेस्ट सीरीज एप्लीकेशन है STUDY WITH PN LODHA। Comment box में मैं इसका लिंक भी दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके 149 की टेस्ट सीरीज है साथियों, बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। अब हम बर-, 21वें नंबर पे देखेंगे औरतों व लड़के लड़कियों का क्रय विक्रय। तो ये जो प्रथा है औरतों और लड़के लड़कियों को क्रय विक्रय बेचने का खरीदने का काम, इसके, इस पर सबसे पहले रोक कोटा राज्य ने 1831 ईस्वी में लगाई थी कि कोई भी किसी भी पुरुष महिला बच्चों को नहीं बेच सकता है, ना ही खरीद सकता है। 16 फरवरी 1847 ईस्वी में जयपुर राज ने एक इश्तिहार जारी कर इस व्यापार को अवैध घोषित कर दिया था साथियों। देखो वैसे तो सबसे पहले रोक किसने लगाई 1831 में, किसने? कोटा ने। लेकिन एक इश्तिहार जारी किया जयपुर राज ने 16 फरवरी 1847 को कि भाई ये गैर कानूनी है, कोई भी स्त्री पुरुषों को बेच और खरीद नहीं सकता है। साथियों, भारत सरकार ने सीटा नामक से एक 1956 में कानून ला, लागू किया था कि आप किसी भी महिला पुरुष को नहीं बेच सकते थे, ठीक है, एक लागू किया था 1956 में, और इस कानून को 1986 में नाम बदल कर कर दिया पीटा, पी I T A, इसको संशोधित करके क्या नाम बदल दिया, पीटा, इसको कर दिया सीटा। 1956 में आया था और पीटा आया 1986 में। दोनों का संबंध लड़के लड़कियों के क्रय विक्रय से है साथियों, कि कोई भी स्त्री पुरुषों को नहीं बेच सकता है। तो ये प्रमुख प्रमुख जो प्रथाएं थी उनको हमने देख ली है। अब राजस्थान में जो खान पान है उन वाल उस टॉपिक को भी हम देख लेते हैं। तो साथियों, खान पान के अंतर्गत से भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। देखो, राजस्थान में त्योहारों व पर्वों पर भोजन में लापसी परोसी जाती है। क्या परोसी जाती है? लापसी परोसी जाती है साथियों। तो ये लापसी क्या होती है? तो साथियों, जो लापसी है ये गेहूं के दलिए से बनाई जाती है, जिसको जो त्योहार आते हैं या अन्य कोई पर्व आता है इन अवसरों पर लापसी परोसी जाती है गेहूं की बनी हुई। जबकि नाम सुना होगा एक आपने खिचड़ी या खींचड़ा। तो देखो आपने देखो खिचड़ी खा भी रखी होगी, नाम ही क्या सुन रखा होगा। अगर आप राजस्थान के निवासी हो तो निश्चित रूप से आपने खिचड़ी भी खा रखी होगी कभी ना कभी। साथियों, ये जो खिचड़ी है या जो खिचड़ा है ये बाजरे व मोठ से बनाई जाती है। किससे बनाई जाती है? बाजरे व मोठ से। जबकि एक शब्द आता है होले, क्या आता है? होले। होले होले हो जाएगा, वो वाली बात नहीं है। होले होले या होले भी इनको कहा जाता है, होले या होले के नाम से भी इनको जाना जाता है साथियों। जो चने होते हैं, चने की जो दाल होती है ना, दाल आपने खा रखी होगी चने की, तो तो जो दाल होती है वो किससे बनती है? चनों से बनती है। और जो चना जो होता है, जब खेतों में हरा चना होता है साथियों, तो उस हरे चने को आग में भून लिया जाता है और भून करके उसको खाया जाता है, उसी को होले या होले शब्द के नाम से जाना जाता है। जबकि हम बात करेंगे अमिया की, तो देखो अमिया क्या है? गेहूं की जो हरी बालियां बलियां होती है इनको आग में भूनकर खाना। भाई चना को, जो हरे चने हैं इनको आग में भूनकर खाते हैं तो ये तो होले। और जो गेहूं है, जो हरे गेहूं हैं, यदि आप उनको आग में भूनकर खाते हो तो वो कहलाएगा अमिया। एक शब्द आता है केर सांगरी, सब्जी बनाई जाती है भाई केर सांगरी की। खेजड़ी की जो फली होती है साथियों, इसकी सब्जी बनाई जाती है जिसको जाना जाता है केर सांगरी के नाम से। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी होती है, बिल्कुल कभी खाइएगा जरूर। एक एक कद बाफला, तो देखो कद बाफला बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है कहाँ पर? हाड़ौती क्षेत्र में। हाड़ौती क्षेत्र में जैसे आपके कोटा, बारा, बूंदी, झालावाड़, ये जो चार जिले आते हैं इनमें कत बाफला बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है साथियों। नेक्स्ट बात करेंगे साथियों हम घेवर के बारे में। तो तीज व रक्षाबंधन पर विशेष तौर पर घेवर बनाए जाते हैं और जयपुर का घेवर संपूर्ण देश में प्रसिद्ध है। तो प्रश्न पूछ सकता है कि घेवर विशेष रूप से कब बनाए जाते हैं? तो तीज और रक्षाबंधन का जो त्योहार आता है, जो तीज आती है, जो रक्षाबंधन का त्योहार आता है, इन दोनों ही त्योहारों पर विशेष रूप से घेवर बनाए जाते हैं। और कहाँ के घेवर प्रसिद्ध है? तो भाई जयपुर के घेवर विश्व में विश्व में क्या सॉरी संपूर्ण देश में प्रसिद्ध है। एक शब्द सुना होगा, दाल बाटी चूरमा खा खा भी रखा होगा, राजस्थान का विशेष व्यंजन है साथियों। राजस्थान में त्योहारों के अवसर पर और तो और शादियों में भी कई कई बार दाल बाटी चूरमा बनाई जाती है। एक शब्द आता है राबड़ी, जिसको राब भी कहते हैं। साथियों राबड़ी आपने खा रखी होगी, इसमें राबड़ी कैसे बनाते हैं? जो बाजरा भाई राजस्थान में रेगिस्तान है और रेगिस्तान में बाजरे का उत्पादन खूब होता है, तो जो बाजरा या फिर जो मक्का होते हैं, इसके जो मोटा मोटा जो आटा होता है, मोटे मोटे मतलब पूरे बिल्कुल बारीक नहीं पीसा जाता आटे को, मोटा मोटा आटा होता है, तो इसको छाछ में डाल करके क्या बनाई जाती है, राबड़ी बनाई जाती है। ऐसा माना जाता है कि जो गर्मी का मौसम होता है इसमें राबड़ी पीना सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है साथियों। जबकि हम बात करेंगे सोगरा की, तो सोगरा क्या है? पश्चिमी राजस्थान में बाजरे की जो मोटी रोटी बनाई जाती है, ठीक है, जो मोटी रोटी पश्चिमी राजस्थान में बाजरे की बनाई जाती है, इसको ही सोगरा कहते हैं। जबकि टिक्कड़ है गेहूं की मोटी रोटी, इसको कहा जाएगा टिक्कड़। और सोगरा तो यहाँ पर हमने देख लिया। अब हम देखेंगे साथियों खाटा चूरी को। तो देखो खाटा चूरी, सरदार शहर का खाटा चूरी प्रसिद्ध है, यही प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। खाटा मतलब ये भी आपके इससे बनाया जाता है साथियों, छाछ से या दही से बनाया जाता है। तो खाटा चूरी कहाँ का प्रसिद्ध है? सरदार शहर का। एक शब्द है दही बड़े, खा रखे होंगे आपने क्योंकि कई जगह ये अवेलेबल होते हैं। ये ज़्यादातर जो दही बड़े हैं साथियों, जो गर्मी का मौसम होता है, ठीक है, गर्मी का जो मौसम होता है इसमें दही बड़े बनाए जाते हैं। दही में दाल के तले हुए बड़े डालकर खाना बड़ा ही स्वादिष्ट भी लगता है साथियों। जबकि एक शब्द हमने पहले भी पढ़ा हुआ है बासोड़ा। तो बासो बासोड़ा जो शब्द है साथियों, इसको हमने कब पढ़ा था? जब हमने मेले व त्योहार का टॉपिक पढ़ा था ना, मेले व त्योहार, राजस्थान के प्रमुख मेले व त्योहार हमने पढ़ लिए हैं। तो इस टॉपिक को जब हमने पढ़ा था तो वहाँ पर एक शब्द आया था बासोड़ा, और मैंने आपको बासोड़ा के बारे में क्या बताया था? जब शीतला अष्टमी आती है तो इस दिन खाना नहीं बनाया जाता है, बल्कि एक दिन पहले ही खाना बना लिया जाता है और उस ठंडे खाने को कब खाया जाता है? शीतला अष्टमी के दिन खाया जाता है और उसको ही क्या कहा जाता है? बासोड़ा के नाम से जाना जाता है साथियों। जबकि नेक्स्ट बात करेंगे घूघरी के बारे में, तो देखो घूघरी क्या है। गेहूं को पानी में उबाल करके घूघरी बनाई जाती है। जैसे गेहूं है उसमें कुछ भी नहीं डाला साथियों, पानी में उबाल लिए तो बिल्कुल वो मोटे मोटे हो जाएंगे। जैसे गेहूं तो बिल्कुल छोटा सा होता है लेकिन थोड़ा उसकी साइज बढ़ जाती है और उसको ही क्या कहा जाता है? घूघरी कहा जाता है साथियों। घूघरी को कई जगह प्रसाद के रूप में भी बांटा जाता है घूघरी को। नेक्स्ट बात करेंगे आमिष शब्द की, तो आमिष शब्द का मतलब होता है जो मांसाहारी भोजन है उसको ही आमिष कहते हैं, जबकि जो शाकाहारी भोजन होता है साथियों उसको कहते हैं निरामिष। तो दोनों ही आमिष और निरामिष दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द भी है। हिंदी का भी एक क्वेश्चन आपके क्लियर हो गया है यहाँ पर कि आमिष का पर्यायवाची क्या है? निरामिष, या निरामिष का पर्यायवाची आमिष है। निरामिष मतलब शाकाहारी भोजन और आमिष मतलब मांसाहारी भोजन है साथियों। आगे हम बात करेंगे ब्यालू शब्द के बारे में, तो देखो शाम का जो भोजन होता है इसी को ब्यालू कहते हैं, जबकि सुबह का जो भोजन होता है इसको कहते हैं कलेवा। और गेहूं जो चने का जो मिश्रण है इसको हम बेजड़ के नाम से जानते हैं साथियों। किस नाम से जानते हैं? बेजड़ के नाम से जानते हैं। तो ब्यालू शाम का भोजन, कलेवा सुबह का भोजन और बेजड़ गेहूं जो, गेहूं जो और चने का मिश्रण बेजड़ कहलाता है। अब कुछ विशेष चीज़ें जैसे कौन सी चीज़ कहाँ की प्रसिद्ध है उसको और देख लेते हैं। तो देखो बीकानेर के रसगुल्ले प्रसिद्ध है, नाम भी सुना होगा कई जगह आपने कि जैसे मान लीजिए कि भाई कोटा है तो कोटा में कोई दुकान है रसगुल्लों की और उस पर लिखा हुआ है बीकानेर के रसगुल्ले, उस पर दुकान तो कोटा में लेकिन लिखा क्या हुआ है बीकानेर के रसगुल्ले। तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई बीकानेर के रसगुल्ले बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है, तो हम भी बिल्कुल यहाँ पर बीकानेर के जैसे ही रसगुल्ले बनाते हैं। जोधपुर की मावे की कचौरी बहुत ही प्रसिद्ध है। अलवर का मिल्क केक व कलाकंद बहुत प्रसिद्ध है। जयपुर का घेवर हमने ऊपर देख ही लिया था। अजमेर का सोन हलवा और सोन पपड़ी ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। सोजत पाली के पापड़ बहुत प्रसिद्ध है। जयपुर की गजक भी बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। ब्यावर जो अजमेर में पड़ता है इसकी तिलपट्टी प्रसिद्ध है। पुष्कर अजमेर के मालपुए प्रसिद्ध है। जैसलमेर का गोटमा प्रसिद्ध है। किशनगढ़ का पेठा प्रसिद्ध है साथियों। और मेड़ता के जो दूध पेड़े हैं ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। और सांभर जो जयपुर में पड़ता है यहाँ की फीणी, लूणी की केसर बाटी, नावा के गोंद के पापड़, अजमेर की कड़ी कचौरी, नाम सुना होगा कि जैसे कड़ी कचौरी कहीं बना रहे तो लिखा हुआ अजमेर की प्रसिद्ध कड़ी कचौरी, तो ऐसा क्यों लिखते हैं? क्योंकि अजमेर की कड़ी कचौरी प्रसिद्ध है। गंगापुर सिटी के टिक्कड़ आदि ये राजस्थान में बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है साथियों। तो इस प्रकार हमने बहुत ही कम समय में ये टॉपिक क्लियर कर लिया, नहीं तो नॉर्मली इस टॉपिक में तीन से चार दिन जरूर लगते हैं। हमने दो क्लासों में ही इस टॉपिक को कंप्लीट कर लिया साथियों। अगर आपने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप को डाउनलोड जरूर कीजिएगा और टेस्ट सीरीज अब जितनी जल्दी ज्वाइन कर करोगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा रहेगा, क्योंकि यूँ मान लीजिए वन फोर्टी पहले नाइन पहले नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसकी रेट रखी गई थी, लेकिन अब इसकी रेट है वन फोर्टी नाइन में, क्योंकि मेंटेनेंस चार्ज वगैरह है, टाइपिंग का काम दो तीन जने करते हैं तो भाई ऐसा ही प्रॉब्लम आ रही थी, इसी वजह से हमने इसके चार्ज को बढ़ाकर वन फोर्टी नाइन कर दिया है। देखो वन फोर्टी नाइन में ऑल सब्जेक्ट लेवल एक प्लस लेवल दो के चार महीनों तक, मतलब चार महीनों बाद एग्जाम है आगे भी किसका, तो भी कोई दिक्कत नहीं, हम आगे भी आपको सर्विस उसी में देंगे साथियों। तो एक सौ उनचास में एग्जाम तक आपको टेस्ट सीरीज ऑल सब्जेक्ट की वहाँ पर मिलेगी ऐप पर, तो ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए और साथियों टेस्ट को टेस्ट सीरीज जो है इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।